दोफ तो एक ताजा मामला माराफ्ट के बारामति से निकल कर आया है जहां माराफ्ट के उप मुख्य मंतरी अजीत पवार के पडोफी ने आत्मत्य कर ली और सीधे सीधे सुसाइड केस में एनसीपी के नेताओं के नाम लिके है और सवाल ये उठता है कि क्या परमवीर सिंग उसी परकार से कारवाई करेगा जैसे अर्नव गोस्वामी पर की गई थी क्या उप मुख्य मंतरी पर वही कारवाई होगी क्या उप मुख्य मंतरी को पकटकर जेल में ले जाए जाएगा इसी मुद्देवर बात करेंगे कैप्टन आई सिंग हमारे साथ मुझूद है फर ज यही मांग करूँगा महराध सर्कार से और बंभई के जो पुलिसर कमिस्टर है परमीर सिंग्जी ऐँ आपके बहूत परमीर सिंग्जी के बहुत का जो कारना में बंभई में बहुत हाई हो रहे जो उनना कि किसी को भी उठा के जेल में डाल देते हैं, अब मैं आप से यही पूछना चाहता हूँ, प्रमवी सिंग जी, क्या आप उपमुक मंत्री को इस सुसाइट केस में आप उनको आरेस्ट करेंगे, क्या उनको आप गसीट के घर से ले जाएंगे, जिस तरह से आप अर्नम को ले ग परमवीर आपका मू काला करने लाइक हो जाएगा, आप बात करने लाइक नहीं रहोगे, क्योंकि एक तरफ तो आपने अर्नन गोसामी को सुसाइट केस में जो है ना, जो जब को वो केस बंद हो चुका था, उसमें उठाया और आप गसीट के उनको ले गए, और एक तरफ जो है ना, सुसाइट कर रहा है, और सीधा सीधा सुसाइट लेटर में लिख रहा है, कि एन सीपी नेताओं की बज़े से मैं सुसाइट कर रहा हूँ, तो महरास सरकार और महरास्ट के ये पिलिस कमिशनर परमवीर सिंग जी से, मैं मांद कर रहा हूँ, क्या आप का तो आपको पूरी हिंदुस्तान की जनता देख रही है और आपको जो है ना इबो हालत में पहुचा देगी ये जनता कि आप कहीं मुँ दिखाने लाइक नहीं बचोगे अच्छा अभी जलगाओं में भी एक एसा है मामला सामने आता जा एक बस कंड़क्टर ने आत्फटा कर ली थी सैल ही न मिलने की कारण और सीधा सीधा आरोप उद्दव ठाकरे पर लगाता लेकिन आपने देखा ना तो परमवीर सिंग ने कोई कारवाई की न मुंबई पुलिफ ने कोई कारवाई की आज महराज सरकार की ये एक जो रिजरप एक सिकोटी होती ना उस तरह से महराज पुलिस बनके रह गई है और उस महराज पुलिस के मुखिया परंबीर जो परंबीर जिनको कहते हैं जबकी परंबीर नाम है मगर नाम के हिसाब से उनके काम नहीं है वो उस सिकोटी गाड के जमानों एक लीडर बनके रह गए जब कि कमिश्णर का बहुत बड़ा पद होता है कमिश्णर जो चाहे वो कर सकता है मगर कमिश्णर ने जो अपना पर्चे दिया इतने बड़े पद पे बैठके तो लानत है ऐसे कमिश्णर पे अगर वो इस पोस्ट पे बैठके और जनता के बीच रहके अगर नयाई नहीं कर पाता है तो ऐसे पद को त्याग दे दाना चाहिए परमभी सिंग मैं आप मांग करता हूँ अगर आपने NCP नेताओं को गरबदार नहीं किया इस सुसाइट में तो आपको तुरंत पद छोड़ दे दाना चाहिए कि आप उस पद की गर्मा रखने लाइक आप है नहीं और सारी जनता देख रही है आपको कि आप इस केस में क्या करेंगे अच्छा आपने एक चीज ओर देखी होगी जीव तरीके से महाराष्ट में सिवसेना की गुंडा गर्दी चल रही है अगर कोई उनके खिलाब बोलता है तो किसी को गंजा कर दिया जाता है कोई नेवी का रिटार्ड अपसर होता है तो उसकी आग फोड़ दी जाती है और सवाल ये भी बनता है कि परंबीर सिंग उदव ठाकरे से इतना डरता क्यों है ये इसका बहुत बड़ा कारण है कि परंबीर सिंग उस टाइम के है जब प्रिग्या ठाकर को वहाँ माले का ब्लास धमाकों में आरोपी बनाया गया था जबकि उनका कही से कही उसमें इन्वोन उस केस में नहीं था और उस टोचर करने वाली टीम में उस टाइम भी परंबीर सिंग थे तो परंबीर सिंग जो है ना एक कांगरेस के बफादार अधिकारी सुरू से रहे है वो पुलिस के बफादार नहीं है वो एक पार्टी के बफादार है तो आज भी वहां महरास्ट में सरकार कांगरेस की है और वो पूरी बफादारी निवा रहे और उसी चीज़ का उनको इनाम मिला गया है जो उनको बंबी का कमिस्टर बनाया गया है तो ये जो है ना परंबीर महरास्ट के पुलिस के कमिस्टर नहीं है ये एक पार्टी के कमिस्टर बनके रह गए महरास्ट सरकार के कमिस्टर बनके रह गए तो ये बड़ा ही सोचने वाली बात है महरास्ट की सिति आज इतनी बुरी हो चुकी है कि मैं कह रहा हूँ इस से पहले तो सीरिया की सी ती इस से अच्छी थी क्योंकि यहां अगर एक सेलिक कोई बात उठाता है तो उसको घर में घुशके मारा जाता है अगर दूसरे कोई मीडिया कोई बात उठाती है तो उसके उपर केस लगा दिये जाते मगर नेता वहां चाहे कितनी भी जास्ती कर ले नहां महराज सरकार के, NCB के, सिबसेना के, कांग्रेस के चाहे लूट मचा रहे हो, चाहे किसी को मार रहे हो पुलिस उनकी तरफ देखती नहीं है तो मुझे ये लग रहा है कि ये पुलिस है कि उनकी परसनल सिकोर्टी गार्ड है और वहां पर सरकार है या तालिवानी सासल है तो ये समझ में नहीं आ रहा है, जनता बहुत परेसान है अच्छा एक चीज़ और है, कल एक जो हिंदू भाई है वो बठवारे के समय मुंबई आ गए ते और कराची सीट के नाम से अपनी दुकान चलाते थे सिसेना के नेता है, उनको धमकाने के लिए पहुच जाते है कि अपनी दुकान का नाम बदल दीजिए, मराटी सीट रख लीजिए और सवाल ये भी बनता है कि सर क्या कानून का राज चला है वो जंगल राज है जंगल राज को भी नहीं कहें मैं तो कहीं हूँ है तालेबानी राज है तो वहां जो यह तीन सरकारे चलवा रही है उसी तरह से वहां की पुलिस चल रही है पुलिस के अंदर कोई नेतिका नहीं बची सरकार में तो है ही नहीं पुलिस के अंदर भी अपन का जो है ना सिकोर्टी एक अधिकारी बनके रह गया है पुलिस कमिशनर बनके उसमें कोई नजरी नहीं आ रहा है उसके गोड़ लेकिन पाल घर के साथ हो कि हद्थया को دोसों से जादा दिन हो गए जाज करने चाहिए ठी पाल घर के सादों के हत्त and लेकिन मुंबाई पुलिस क्या कर रहे है अगर कोई खिलाब बोलता था उसको जेल में अंदर डाल रही है बिर्कुल जो है ना महराज सरकार महराज पुलिस को इस तरह से चला रही है कि जो कहती है कि आप ये करिए वो ही करती है दुनिया ने देखा था कि पाल घर में तीन संतों की निर्मे हत्या हुई थी पीट पीट के पुलिस बालों के हाथ में मारा गया था वो तो देखिए कि पुलिस वालों का वो बिचारे डर के मारे संथ पुलिस का आके हाथ पकड़ लेते हैं और पुलिस उनको हाथ से अपने तो छुड़ा के और उपद्रियों के सामने फैंक देती है कि लोग इनको मार दी दिये तो कहां यह पुलिस बची है मैं कहा रहा हूँ पुलिस नहीं है इस से तो जो है न जो इसके बगदादी के जो लड़ाके थे न से हम यही कामबो करते थे जो आज महराज पुलिस कर रही है महराज पुलिस का चेरा और बगदादी के जो लड़ाके थे उनमें कोई अंतर नहीं बचाए क्योंकि नेतिकता बची नहीं है कानुन नियम उनमें बचाई नहीं है जबकि पोलिस जब बर्दी पहनती है तो बहुत बड़ी सपत लेती है संविधान के हाथ रख्यों सपत लेती है कि हम जो करेंगे सम्विधान के तहत करेंगे इस देज के हित में करेंगे मगर आज परंबीर वो सारी सपतें भूल चुके हैं वो सारी कसमें भूल चुके हैं आज वो एक कमिशनर ना बनके एक सिकोर्टी अफसर बनके रह गए है महरास्ट पुलिस के एक पाल्टू बनके रह गए हैं तो मैं कहना चाहूँगा कि ऐसे कमिश्णर को तुरंट इस्तीपा दे देना चाहिए लेकिन उद्व ठाकरे ने भी कहा था कि आप चिंता मत कीजिए पालगर के जो सादू है उनको इंसाब मिलेगा लेकिन सर्फ सवाल यह है कि इंसाब कम मिलेगा क्या उद्व ठाकरे भूल गए है कि सादो की लिंचिंग हुई थी वहाँ पर लगबग पालगर कांड को साथ महने होने को जा रहे और वहाँ पर गिरिबदारियां भी नाम मातर की होई थी और उनको तुरंद जो है ला जमानत मिल गई तो नियाए कम मिलेगा आप देखा होगा कि वहाँ एक बीजेपी के बिधाई के राम कडम उन्होंने इसको लेकर अंदोलन शुरू किया तो उनको गिरबदार कर लिया गया तो ये सरकार कर के आ रही है सरकार डर किस बास सरकार के अंदर मैं ये जानना चाहता हूँ किस बात का डर है क्यों लोगों को रोक रही है क्यों जेल में डाल रही है अगर आप साफ सुतरे है आपके अंदर कहीं गलती नहीं है तो आप डर किस से रहे हैं आप क्यों लोगों को अरेस्ट करा रहे हैं मीडिया बोलती तो आप मीडिया को अरेस्ट कराते हो आप जनता बोलती उसको आप अरेस्ट करा रहे हो आप किस किस को बंद कराएंगे मैं यही जानना चाहता हूँ ज्यादा अती रावड की भी नहीं चली है महाराज सरकार और परंबीर से मैं बता दू आपको कि अती रावड की भी नहीं चली है उसको भी लास्ट में धरासाई होके धूल में गरना पड़ाता वो इस तती एक दिन महाराज सरकार की और परंबीर की होने वाली है कोई ये देश देख रहा है देश की 130 करोड जन दू के लिए नियाय की मांग उठाना संपरदाइक रिपोर्टिंग है बिरकुल ये है ये नियाय पाल का इस चीज़ को देख रही है क्योंकि महाराज सरकार और महाराज पुलिस इनके अंदर कोई नियम और कानून और सम्मिधान कोई बचाई नहीं है तो पत्रकार को तो जरूप से अजादी है उनकी अभिवेक्ति की आजादी है जो चाहें रपोर्ट दिखा सकते हैं वो और खासकर के अरनंद गोश्वामी जैसा पत्रकार बो तो वही दिखाता है जो सत्त होता है सत्त के अलावा कुछ दिखाता ही नहीं है आपकी बो मीडिया नहीं है जो सीधे उसमें गेरे में आ रहे हैं कानून के गेरे में आ रहे हैं इनके उपर सीधे सीधे तीन साधियों साधियों का मडर का इल्जाम इनके उपर आ रहा है तो इसलिए जो है ना ये इन्नों ने ये बना के रखा है कि किसी तरह से अरनन गोसामी को आर भारत को चुप कर आया इसलिए उन्हें कहीं जेल में डाल रहे हैं, कहीं उनके रिपोर्टरों को जेल में डाल रहे हैं, कहीं जो है अर्नन गोसामी को जेल में डाल रहे हैं, कहीं उनके जुर्माना भेज रहे हैं, तो यह सब इनकी सोची सब भी रननीती है, मगर मैं जानता हूँ अर्नन गोसामी ए झाल